स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी पर। वेलकम आप सभी का। दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्ष 2018 में जो आपकी सुपर टीईटी की परीक्षा हुई थी तो उसके सॉल्यूशन को लेकर के यहाँ पर हम बात कर रहे थे। आपका भाग तीन आज यहाँ पर हाजिर है और यहाँ पर हम देखेंगे कुछ आपके क्वेश्चंस, उनके सॉल्यूशन को लेकर के हम बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, सारे सवालों के उत्तर अच्छे तरीके से स्पष्टीकरण सहित समझने के लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है शिक्षक भर्ती सुपर टीईटी की, वहाँ पर आपको प्रीवियस जो पार्ट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे, या फिर आपको अभी जब वीडियो खत्म होगा तो स्क्रीन पर आपको वो वीडियोस दिख जाएंगे यहाँ पर ऐसे, ठीक है। तीन वीडियोस होंगे, उनमें से आपको जो पार्ट वन पार्ट टू है वो भी दिख जाएगा। दोस्तों हम चालीस नंबर सवाल तक ऑलरेडी बात कर चुके थे। संस्कृत के इकतालीस नंबर में लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति ए से स्थान बी तक एक समान चाल फोर किलोमीटर पर आवर के स्पीड से जो है वो जाता है और एक समान चाल दो किलोमीटर पर घंटे की स्पीड से जो है वो वापस भी आता है। अब ऐसे में यहाँ पर लिखा हुआ है कि पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल जो है वो कितनी थी। तो यहाँ पर हमें औसत चाल निकालनी है। आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर जब औसत चाल की आप बात करते हो, चूँकि यहाँ पर जाने और आने का लिखा हुआ है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। चार किलोमीटर पर घंटा जाने का है, दो किलोमीटर पर घंटा आने का है। आपको मैं बता दूं जो औसत चाल की जब फॉर्मूले की आप बात करते हो वो होता है two x y divided by x plus y. यह एक्स की वैल्यू आपकी दो आप सॉरी फोर है जो कि जाने का है, और आने का वाई जो है वो कितना है, दो दिया हुआ है। तो इसमें आप रख दो जो है, तो टू इंटू जाने का आपका फोर है, आने का आपका टू है, डिवाइडेड बाई फोर प्लस टू, ये कितना हो जाएगा, चार दूनी आठ दूनी सोलह डिवाइडेड बाई चार दो छः, ये आएगा आपका। तो सोलह बटे छः, अगर आप इसे काटोगे तो ये पूरा पूरा आपका डिवीज़न होगा नहीं, तो आप sixteen by six kilometre per hour ये आप लिख दो, ये उसकी क्या होगी, औसत चाल होगी। आपका आंसर हो गया। बयालीस नंबर क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। बयालीस में दिया हुआ है कि वस्तु के सापेक्ष जल और कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटे तीन और दो बटे तीन बटे दो है। जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कितना होगा, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर चूंकि इन्होंने दिखा है, लिखा है आपका कि जल और कांच का लिखा हुआ है, वायु के सापेक्ष जल तथा कांच के अपवर्तनांक की बात इन्होंने four by three and three by two की है। आप जब फोर बाई थ्री और थ्री बाई टू जब आप यहाँ से फाइंड आउट करोगे तो सीधा सीधा जो कांच का अपवर्तनांक, जल के सापेक्ष जो कांच का अपवर्तनांक निकल करके आएगा वो आएगा आपका नौ बटे आठ यहाँ से, ठीक है। तो इसका फोर्टी टू का जो आपका आंसर हो जाएगा वो नौ बटे आठ हो जाएगा। उसके बाद फोर्टी थ्री में दिया हुआ है कि एक विद्युत बल्ब की बात की है यहाँ पर दो सौ सेकंड में कितना दिया है, दो हज़ार जूल विद्युत ऊर्जा का उपभोग कर रहा है। ध्यान दीजिएगा कितना है, दो हज़ार जूल विद्युत ऊर्जा का उपभोग कर रहा है, और इन्होंने ये कहा है कि अब उसकी शक्ति कितनी होगी। देखिए जब आप शक्ति की बात करते हो, पावर की बात करते हो, तो जितना इसने उपभोग किया, मतलब जल विद्युत सॉरी जूल विद्युत कितने विद्युत ऊर्जा का उपभोग कर रहा है वो है आपका टू थाउजेंड, ठीक है।
अब ये है कि कितने सेकंड में टाइम की बात होती है, ठीक है, P बराबर चूंकि W बाई टी करके आप बोलते हो, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, T चूंकि सेकंड जो है वो टाइम दिया हुआ है ये, इसको आप इससे काट देंगे दो जीरो से ज़ीरो और ये आपका हंड्रेड। ध्यान दीजिएगा जो आपकी शक्ति है वो आपकी हंड्रेड what यहाँ से निकल करके आएगी। सीधा सीधा क्वेश्चन था आपका ये, ठीक है, कितना हो जाएगा, हंड्रेड what निकल करके आएगा। आगे बढ़ते हैं, ओजोन परत किन किरणों का अवशोषण करती है। ओजोन लेयर की बात की जा रही है तो यहाँ पर यह पूछा है कि किन किरणों का अवशोषण कर लेती है, तो वो है अल्ट्रावायलेट रेज, यानी कि जिन्हें आप परावैगनी किरणें बोलते हो। अगर ये परावैगनी किरणें यहाँ पर पृथ्वी की सतह पर पहुँच जाएं तो कहीं ना कहीं स्किन कैंसर और बाकी कई सारे प्रकार के कैंसर के लिए जिम्मेवार होती हैं, ठीक है। तो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस को ये पृथ्वी पर आने से रोकती है। कौन? ओजोन परत। आगे बढ़ते हैं, हैलोजन में सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन स्नेहता किस तत्व की है? इलेक्ट्रॉन स्नेही होना, स्नेह मतलब जैसे प्रेम वाली बात होती है ना, बिल्कुल नज़दीकी जाना या ग्रहण करने को लेकर के आप बोल लो, तो यहाँ पर क्या है, हैलोजन अगर तत्वों की बात करते हो तो सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन स्नेहता है वो आपको फ्लोरीन में देखने को मिलेगी। एफ करके डिनोट करते हो आप फ्लोरीन, ठीक है। ये आपका यहाँ से आंसर हो जाएगा 45 का। 46 की बात कर लेते हैं। लिखा है निम्न अभिक्रिया के प्रकार का नाम लिखिए। इन्होंने क्या कहा है, निम्न अभिक्रिया के प्रकार का नाम लिखिए। इन्होंने दे दिया C S three C S two B R. यहाँ पर एक तो एथिल होता है, एक मेथिल होता है, तो यहाँ पर मेथिल ब्रोमाइड आपका दिया हुआ है, ठीक है। एथिल सी एच थ्री होगा, मेथिल जब C H C two H five की आप बात करोगे, ऐसे में सी टू एच फाइव तो एथिल होगा आपका, सॉरी सी टू एच फाइव की आप बात कर रहे हो, ठीक है। तो एथिल ब्रोमाइड करके जब आप बोलोगे और इसका जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड के इन्होंने साथ अभिक्रिया किया हुआ है, तो फाइनली यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है C H three C H two O H, और इन्होंने आगे जो दिया है वो दिया है N A B R, sodium bromide जो है वो आगे देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार की जो अभिक्रियाएं होती हैं इन्हें आप प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं कहते हो। क्या बोलते हो? प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापित करना, मतलब इसको क्या हुआ यहाँ पर सोडियम ने ब्रोमीन को यहाँ पर प्रतिस्थापित कर दिया और जो हाइड्रोक्साइड आयन था यानी OH जो माइनस का आयन था वो जुड़ गया आपका इसके साथ में, ठीक है। तो वो ये बन गया, बाकी NaBr जो है वो इसके साथ में आ गए, क्योंकि ब्रोमीन पर आपका नेगेटिव ऋणात्मक वाली जो बात होती है जब आप संयोजकता की बात करते हो, और सोडियम पर पॉजिटिव होती है, तो नेगेटिव पॉजिटिव आपके मिल गए और उधर आपका C S three C S two O H हो गया। ओके, ये बात हो गई 46 में, तो प्रतिस्थापन अभिक्रिया वहाँ से आंसर आएगा। 47 में लिखा हुआ है उस विटामिन का नाम क्या है जिससे आहार के जिसके आहार में कमी से स्कर्वी रोग होता है, तो वो है आपका, ऐसे में जब आप बात करोगे विटामिन सी है, आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हो मसूड़ों के लिए कितना कुछ जिम्मेवार, तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर विटामिन सी।
आगे बढ़ते हैं, इसमें नग्न बीज वाले पौधों को कहा जाता है। जो नग्न बीज वाले पौधे हैं उन्हें क्या कहते हो? एक होता है आवृत बीजी पौधा। क्या होता है? आवृत बीजी पौधा आप कहते हो। और ऐसे में अनावृत, आप आवृत की जगह अनावृत लिख दो तो आवृत बीजी मतलब जो ढके हुए होते हैं जिनके बीज, और अनावृत बीजी मतलब जिनके बीज ढके हुए नहीं होते हैं, यानी नग्न बीज वाले पौधे अनावृत बीजी पौधे कहलाते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप यहाँ से चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझ रहे होंगे। दोस्तों, आप लोगों के लिए पीडीएफ फाइल्स भी प्रिपेयर मैं कर रहा हूँ। आप सीटीईटी क्या आपके उसमें काम आएगी, वो UPTET में भी और सुपर टीईटी सभी को लेकर के करंट अफेयर्स भी प्रिपेयर किए जा रहे हैं, वो भी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे समय आने पर। यहाँ पर आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करिएगा और कुछ अगर अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। यहाँ पर आपको अगर मैं बात करूँ 49 नंबर क्वेश्चन के बारे में तो लिखा हुआ है कि कौन सी रुधिर वाहिका फेफड़ों से ऑक्सीजन ऑक्सीजनित रुधिर को मानव हृदय के बाएं आलिंद तक ले जाती है। 49 तो आपको मैं बता दूं वो पल्मोनरी शिरा होता है, लिख लीजिएगा पल्मोनरी शिरा, ठीक है। पल्मोनरी शिरा रुधिर वाहिकाओं रुधिर वाहिका फेफड़ों से ऑक्सीजन रुधिर को जो है वो मानव हृदय के दाएं आलिंद तक लेकर के जाती है, सॉरी बाएं आलिंद तक लेकर के जाती है। तो ये आपका यहाँ से आंसर हो गया। 50 में दिया है कि जीव की संरचना, कार्य का व्यवहार वातावरण के अनुरूप जो है वो क्या कहलाता है। तो आपको मैं बता दूं, एक जीव की संरचना के बारे में बात करते हो, उसका कार्य या व्यवहार, उसे आप कहते हो जो अनुरूप अनुकूल परिवर्तन होता है उसे आप अनुरूप जो परिवर्तन होता है उसे आप कहते हो अनुकूल परिवर्तन, मतलब अकॉर्डिंगली चेंज हो रहा है ना। आप नए वातावरण में गए और आप अपने आप को आपने एडजस्ट कर लिया तो उसे आप अनुकूल परिवर्तन बोलोगे, ठीक है। जो अनुरूप परिवर्तन होता है वो अनुकूल परिवर्तन कहलाता है। यहाँ पर एक और क्वेश्चन लिखा हुआ है, यदि a minus b equal to four. अच्छा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो आपके क्वेश्चंस यहाँ पर लिखे हुए हैं वो कुछ मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस हैं, तो इनको मैं अलग से सॉल्व करके फिर मैं बता दूंगा, ठीक है। यहाँ से जो 50 तक तो मैंने आपको बता दिए, ये जो क्वेश्चंस हैं इनको मैं सॉल्व करके बता दूंगा। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है ए माइनस बी वाला, तो इसमें आप a plus b a square plus b square का जो फॉर्मूला है वो आपका यहाँ पर काम करेगा, ठीक है। और a cube minus b cube वाला भी लगेगा तभी आएगा, क्योंकि क्यूब भी है आपका और स्क्वायर वाला भी है, दोनों से ही आपका ये सवाल निकल करके आएगा। तो इसे मैं सॉल्व करके फिर मैं बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ सवाल जहां तक गणित है उसको हम अभी हटाते हैं यहाँ पे और आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, आते हैं 62 नंबर पे। बासठ नंबर में लिखा हुआ है कि यदि, चलिए बासठ नहीं, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अभी गणित का ही है, ठीक है।
ये अभी गणित के क्वेश्चंस आप यहाँ पर देख पा रहे होगे, 10 सेंटीमीटर। फिर आते हैं 71 से, ध्यान दीजिएगा। 71 में लिखा है कि साउथ अमेरिका में मध्य अक्षांशीय घास के मैदान का नाम क्या है? तो साउथ अमेरिका में जो मध्य अक्षांशीय घास का मैदान है उसे आप पैम्पास बोलते हो। क्या कहते हो? पैम्पास। ये लिख लीजिएगा, पैम्पाज बोलते हो या पंपास लिख दो, दोनों ही सही है। आपको मैं बता दूं ये जो घास होते, ये जो घास है वो आपका शीतोष्ण कटिबंधीय घास क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अगला सवाल लिखा हुआ है 72 में कि उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट से होकर के प्रवाहित होने वाली गर्म जलधारा का नाम क्या है? तो उसे आप गल्फ स्ट्रीम को बोलते हो। क्या कहते हो? Gulf stream. यहाँ से आपका ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कौन सा बंदरगाह कच्छ की खाड़ी में स्थित है? तो कांडला बंदरगाह है। कांडला या कांदला भी बोलते हो, दाला या डाला कुछ भी लिखोगे सही है। कांडला बंदरगाह जो है वो कच्छ की खाड़ी में स्थित है। 74 नंबर में बोला है कि ड्रॉकिन्सबर्ग पर्वत कहाँ है? तो आपको मैं बता दूं जो ड्रॉकिन्सबर्ग पर्वत है वो कहा जाता है साउथ अफ्रीका में, लेकिन साउथ अफ्रीका और एक लेसोथो देश है, साउथ अफ्रीका व लेसोथो करके आप लिखते हो, ठीक है, लेसोथो या लेसोथो, इनके बीच में वो स्थित है। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व टाइगर दिवस जो है वो आप मनाते हो 29 जुलाई को। दोस्तों यहाँ से एक सवाल आप लोगों के लिए है, एक सवाल आप लोगों के लिए है कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? यहाँ से आप कमेंट में आंसर ज़रूर दीजिएगा। अगर आप ऑप्शंस की बात करते हो तो 1971, 1972, 1973 या 1974, आप इसमें से बता सकते हो कि प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी। आगे बढ़ते हैं इसमें भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा तीनों किस महाद्वीप से होकर के गुजरती हैं? तो अफ्रीका महाद्वीप है जहां से होकर के ये तीनों रेखाएं गुजरती हैं, अफ्रीका महाद्वीप, इस पर आप इसे टिक करिएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रांतीय संविधान सभा समिति के अध्यक्ष का नाम था। तो जब आप प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष की बात करते हो तो वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। एक और सवाल की तरफ, शारदा अधिनियम जो है वो किससे संबंधित है? तो जो शारदा एक्ट था वो बाल विवाह से रिलेटेड था। किससे रिलेटेड था? बाल विवाह से। ये आपका यहाँ से आंसर हो गया। भारत की पहली फ्रेंच फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई थी? तो फ्रेंच फैक्ट्री जो है पहली वो सूरत में स्थापित की गई थी। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे आप बात करते हो अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री आपकी 1613 में सूरत में आकर के स्थापित की, ऐसे ऐसे ही फ्रांसीसियों ने जो अपनी फ्रेंच फैक्ट्री पहले लगाई थी सूरत में लगाई थी। 80 नंबर सवाल में लिखा हुआ है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा जो है वो कहाँ से ली गई है? तो जो समवर्ती सूची की अवधारणा है वो है आपकी ऑस्ट्रेलिया से। कहाँ से है? ऑस्ट्रेलिया।
दोस्तों यहाँ तक बीच में अगर हम गणित को थोड़ा सा छोड़ दें, हम उसको लेकर के बात करेंगे फिर से, तो लगभग 80 सवाल के बारे में हम यहाँ पर बात कर चुके हैं। फिलहाल इस वीडियो में हम यहीं पर रुकेंगे। अगला वीडियो, अगला पार्ट जो है वो आपको जल्दी ही मिलेगा। 2019 के सॉल्यूशन के बारे में भी हम बात करेंगे जल्दी ही। इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिएगा। स्क्रीन पर आ रहे आप इन तीन वीडियोज़ को भी ज़रूर देखें। हम आपसे मिलते हैं एक और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। शुक्रिया आप सभी का, तब तक के लिए।